Hello everyone, this is Bablu sir and you are watching Easy to Learn English Spoken channel. और आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूं वो इस वीक में आपके लिए बहुत जरूरी है जान लेना। If you are planning to say someone I love you, अगर आप किसी को I love you कहने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ये वीक आपको पता है फैब का है और ये फैब का वीक किसके लिए होता है you know very well, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। सो, आज मैं आपको अवेयर भी कर रहा हूं और आपको बता भी रहा हूं कि इनकमिंग टाइम अगर ऐसा हो तो आपको ज्यादा निराश या ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। It means that आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि I love you का रिस्पॉन्स क्या होता है, reply क्या होता है। आपने बहुत सी मूवीज या फिर आपने सीरियल्स या कहीं पे भी सुना होगा, जब कोई किसी को बोलता है I love you तो रिस्पॉन्स में क्या बोलते हैं आप? आप भी सोचिए आपके माइंड में। I hope आपके माइंड में तुरंत आ गया होगा I love you too. Yes of course I love you too. हाँ, इसको टू बहुत ज्यादा बोला जाता है तो टू ना बोले आप, too, I love you too. So आप भी I hope so जब भी कोई आपको बोलता है मैं आपसे प्यार करता हूं, I love you, तो आप भी बोलते हो I love you to. और आप क्या सोच के बोलते हो, मैं भी आपसे प्यार करता हूं। ये सो काइंड your information मैं आपको बता दूं, I love you तो सही है, मैं आपसे प्यार करता हूं, बट जब आप बोलते हो I love you to तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि मैं भी आपसे प्यार करता हूं या फिर प्यार करती हूं।
क्यों हिला डाला ना?
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
I love you to का मतलब होता है मैं आपसे भी प्यार करता हूं या फिर मैं आपसे भी प्यार करती हूं। इसको थोड़ा समझते हैं। समझने का मतलब ये है कि मान लीजिए अगर आप अपनी मम्मी से पूछते हो do you love me, तो उस कंडीशन में आपकी मम्मी बोलेगी I love you. But अगर आप अपनी मम्मी को डायरेक्टली बोल दो I love you, तो अगर आपकी मम्मी बोलती है I love you to, तो आपकी मम्मी बिल्कुल सही बोल रही है, वो बोल रही है मैं आपसे भी प्यार करती हूं। इसका मतलब है कि आपकी मम्मी का प्यार बटा हुआ है, आपके अलावा भी लाइन में हैं जिनसे आपकी मम्मी प्यार करती है। आपके पापा हो सकते हैं, आपकी बहन हो सकती है, आपका भाई हो सकता है। It means that I love you too आपको तब बोलना चाहिए जब आप अकेले उस व्यक्ति से प्यार नहीं करते जो आपके सामने है, उससे पहले या उसके बाद और भी लाइन में हैं जिनसे आप प्यार करते हैं।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
यस ऑफ कोर्स। अब समझने वाली बात क्या है कि इस 14 तारीख तक क्या होगा, कोई किसी को जरूर बोलेगा I love you, but सामने वाले ने या सामने वाली लड़की या लड़का कोई भी हो सकता, तो वहां पे बोला I love you to, तो उस कंडीशन में आपको खुश होने के लिए पहले यह समझना है कि ये किसको बोला गया है और कौन ये आपको बोल रहा है। It means for that एक सिंगल लड़का एक सिंगल लड़की को बोलता है I love you और लड़की बोलती है I love you to, और उस कंडीशन में आप भंगड़ा करने लग जाते हो, डांस करने लग जाते हो कि ये भी मुझसे प्यार करती है, कुछ टाइम बाद ब्रेकअप होता है, तो आपको रोने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने पहले जब उसको I love you बोला था, उसने रिस्पॉन्स में आपको बड़े साफ तरीके से बोला था मैं आपसे भी प्यार करती हूं। इट मींस आपके अलावा भी लाइन में थे।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
तो उस टाइम तो खुशी इतनी ज्यादा थी कि आप माहौल ऐसा बना हुआ था कि आपने उस चीज पे गौर नहीं किया। So be aware about that, ध्यान रखिएगा। इस दौरान अगर कोई आपको बोलता है I love you और उस कंडीशन में आपको बोलना है मैं आपसे भी प्यार करता हूं या फिर मैं आपसे भी प्यार करती हूं, और आपका इंटेंशन यहाँ पे एक्चुअल में यही है कि मैं आपसे प्यार करती हूं, मैं भी आपसे प्यार करता हूं या करती हूं, तो वहां कभी भी नहीं बोलना। अगर आप ये बोलना चाहिए कि मैं भी आपसे प्यार की बजाय मैं आपसे भी प्यार करता हूं, तो बिल्कुल बोलिए I love you too. But जब आपका इंटेंशन ये है कि मैं भी आपसे प्यार करता हूं या फिर मैं भी आपसे प्यार करती हूं, तो उस कंडीशन में ध्यान में रखिएगा, रिस्पॉन्स रहेगा I too love you. Yes of course I too love you. इसका मतलब है कि मैं भी आपसे प्यार करता हूं। इट मींस सिर्फ आप ही नहीं, मैं भी आपसे प्यार करता हूं और आपके अलावा इस लाइन में कोई और नहीं है। तो ध्यान में रखिएगा, इनकमिंग टाइम बी अवेयर, फिर ब्रेकअप के बाद रोना नहीं है, क्योंकि आप सुन लीजिएगा ध्यान से, अगर उन्होंने बोला I love you to तो इसका मतलब है आप नहीं और भी लाइन में, बट अगर उन्होंने बोला आई टू लव यू तो समझ लीजिए सिर्फ आप अकेले ही ऐसे हैं जिनसे वो प्यार करते हैं। सो आई होप समझ में आया होगा। और इनकमिंग टाइम अभी इस कुछ टाइम के दौरान या फिर पूरी लाइफ में कभी भी आप बोलो या सुनने को मिले तो बड़ा सोच समझ के बोलना और बहुत सोच समझ के समझना भी है और उसको समझाना भी है कि I love you के दो रिस्पॉन्स होते हैं। एक तब होता है जब और को भी प्यार किया जाता है और आपको भी किया जाता है, मतलब वो प्यार बटा हुआ है, so I love you too. और जब प्यार बटा हुआ नहीं है, जितना आप उनको करते हो सेम वहां पे कंडीशन है और कोई लाइन में नहीं है, so I too love you. So enjoy कीजिएगा इनकमिंग टाइम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice time. और ये Valentine Day Special था।
भाई मजा आया।